आज मैं आपको एक नई डिजाइन का तुरन पट्टी बताने जा रही हूँ जो कि यह फ्लावर से फ्लावर और लीप से सजा हुआ है यहां पर आप देख सकते हैं मैंने फोर कलर से बनाया है और इसे बनाना बिल्कुल ही आसान है तो आईए इसे जाने किसे कैसे बनाये गया है इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे यह फोर कलर का उल्लिया है और यह सेवन नमर की प्रॉस यह है मैं स्टार्टिंग करने वाली हूँ वाइज से यानि हमें पहले बेस तयार करना है बेज त्यार करने के लिए यानि कि हमें एक पट्टी बनानी है जाली वाली पट्टी बनाने के लिए इस तरह से एक नोट लगाएंगे यह वन काउंट करेंगे हमने इस पर 16 खुक बनाये अब थंदे को इस तरह से लेंगे वन टू थ्री लेट करेंगे यहां एक बर और ध्यान से देखेंगे यह देखिया हमने फुप बना लिए अब इस पर 1,2,3 थ्री वाले फुप पर क्रॉसी अडालेंगे और इस तरह से बनाएंगे उसके बाद one chain लेंगे और one chain को skip करेंगे next chain पे, इस तरह से double crochet या गराइंगे againone chain one को skip किया next hook पे इस तरह से पर स्पत्टेर into what one spear skip करते हुए हमें यहां तक बना लेना है यहां देखेंगे यहां हमने एक first row बना लिया है अब यहां पर क्या करने हैं वान टू थिरी फोर फोर का चैनल लिया फिर इसे पलटेंगे और पलटने के बाद यह रिछ़गे यह जो है ना एक वन चैनल इसे हमें ऐसे करके इसमें डालना है और क्रोश्या को निकालकर डबल क्रोश्या बनाना है इस तरह से और फिर किल्स थमने में अदर बढेना के से अधी अच ہے और फिर एंगेन वाजेन तैंज सुथ में नेक्सों कि यानि कि एक वॉल पर एक हमें डबल कॉश या बना लेने ही के यहां तक मैं बना लेते पूब दिखाते हैं पहुर्ट आitel देंगे यह देखिये यह last का है जिसमें हमने यहां पर फोर चैनल लिया था उसके लिए हमें एगें वन चैनल लेंगे और यहां देखेंगे एक चैन के बाद नेक्स चैन पर इस तरह से बंदे को डालकर ऐसे डबल क्रोश या बना लेंगे तूरो हो गया एगें वान टूर ठी कोर हमें लास्ट में हमेशा जो है और इस तरह से टल लेने हैं और फिर इसके बीच में डालना है यानिकि भूप पर डालना है भूप पर डालके एदर क्रोश का बनाएंगे और फिर बाकी जो है सारे इस तरह से अंदर की और डाल पर बनाएंगे और इस तरह हमें जितनी लंबाई चाहिए होगी उतनी लंबाई तक हमें इसे बनाने हैं यहां देखेंगे यहां हमने इसे त्यार किया है यह कुछ इस तरह से तयार हो जाएगी आप यदी चाहेंगे कि इसे और चौड़ा बनाना है हमने 16 हुक पर बनाया है आप 20, 22, 25 का भी बना सकते हैं इस तरह से इसे त्यार कर लेने हैं और अब आएगा इस पे यह फ्लावर, इस फ्लावर को बनाने के लिए सबसे पहले हमें यह रेट का बनाना है, उसके लिए क्या करना है यहाँ पर, इसे जो है ना इस तरह से राउंड का सेट देंगे, और फिर इसे इस तरह से राउंड का सेट देंगे, और इसके अंदर से क इस तरह पंदे को निकालेंगे और फिर इस पर एगूख बनाएंगे यह इस तरह से बारनी के ले रहने चाहिए वान टू थी और फिर इसके उपर पर इहां पर हमें फोर चैनल लेने हैं इस तरह से हमारा दो जाली भना थरी अगयन डवल प्रोश या रिया हृ गरर रस के लए इ हैडिकरी तो मैं थों इस भुव छान रहें कर देहां और करें स्लिप स्टिच से स्टिच करनें यह इस सरकल तयार हो जाएगा अभी से कट कर लेने हैं आप इस तरह से कट कर लेंगे और धागे को nog four दैशे की और खीच लेंगे और ये बढ़े हुए जो दागे हैं इसे बार में कट कर लेंगे अब इसपे हमें सेक्न कलर लगाना है सेकंड कलर में कि एलो कलर लगाने वाली है यह देखें इसे यह जो हॉल बना है ना six हॉल किसी हॉल से हमें ले लेने हैं इस हॉल से इस तरह से हमने हॉल से थंदे निकाले यह देखें अब इस पर क्या करने हैं बनाया और फिर इसी हॉल से वान वन टू डबल क्रॉस हबा एगन और इस पर एक ऑल पर इसे छोडूने हैं दो थोड़ने हैं वान टू थी वाले हुप पर हम इस तरह से कॉस्वी डालेंगे और इसे इस तरह से खीच नहीं तो यह हमारा एक बल्ब त्यार हो जाएगा अब इस पर वान तू का चैनल अब आएंगे नेक्स्ट होल पर यह है एगें इस पर फाइब डबल क्रॉश्य बनाएंगे लगए फ्री पीफ पाइब रीक्त रावल क्रॉश्य को निकालेंगे और यह जो पहला डबल क्रॉश्य बनाए हमें इसे डाल कर इसलिप कर लेंगे कि यह हमारा सेकंड बअब तैयार हो जगा और बॉज पर वान टू का गूंच टू इड़ या पाइए अ नेके सुझट इस तरह से हमें बॉज कि क्या करने हैं हुआ कि सीक्स बअल्ब त्यार कर लेतीं फ्र दिकाती यहां देखेंगे यह स्कुलक में तैयार हुज sub इस पे वान टू का चैन बनाया और इस पे आएंगे जिस पे हमने टू चैन बनाया है यह देखिए इस पे इस पे आकर इसमें हमें इस तरह से स्लिप स्टिच कर लेना है स्लिप स्टिच करके वान चैन करके इसे कट कर लेना है इस तरह से कट हुगया यह हमारा फ्लावर त्यार हुगया है इसे अंदर क्यों कर लेंगे आए और अब जो है इस पे हमें लीफ बनाना है लीफ कैसे बनाना है उज़े मैं बदाती है है हुग दोद बनाने के लिए इसका बल वंक के बीच नहीं है यह जो हुक है जाली बना है उस जाली से प्रासिआ को डाले है और इससे इस तरह से निकालेंगे और इस पर वान टू थ्री फोर फाइव यह हमने फाइव चैन दिया यहां देखेंगे हमने इस पर फाइव चैन दिया फंदे को वान टू थ्री थ्रे टाइम हमने लब पेटा और सीम हुक पर वान टू थ्री तीन फंदे अब रहेंगे और एक हमें बनाने हैं तू थ्री वान टू थ्री अब देखिए अब इस पर फोर फंदे आ गया है इन सारे को एक साथ इस तरह से निकाल देंगे अब इस पर वान टू थ्री थ्री चैनल लेकर फिर इसी हॉल पर यहां जिस पर हमने बंद किया था इस तरह से स्लिप स्टिच लगाएंगे अब इस पर वान टू थ्री पूर फाइव और फिर इसी हॉल पर जिस पर हमने स्टार्ट किया था यह कुछ इस तरह से त्यार होगा अब क्या करने हैं वन चैनल लेने हैं और फिर इस से सटे यह जैस्ट इसके बगल वाले हुग पर इस पर यह इस पर आने हैं और हमें इस पर सिंगल प्रॉस्ट यार फिर एगे इस तरह का लिप बनाना है इस तरह से दो रखा इस तरह से इम बना लेना है यह रेखिए सकेंड पती भी त्यार होगी फाइब चैन हमने ले लिया फिर इस पर आके हमें सिंगल प्रॉस्ट या बना लेना है वन चैन बनाके से कट कर लो नहीं है यह हमारा दो लिप त्यार हो गया इस तरह से हमने पट्टी के कॉर्डिंग लिप को बना लिया है अब हमें शेट करने के लिए इस तरह से लेंगे और तभी को ऐसे एक आप ऐसे दिर्चा से भी लगा सकते हैं या सीदे सीदे भी लगा सकते हैं इस तरह से एक नाप से जैसे सेंटर है ना तो सेंटर से पहले स्टार्ट करेंगे तो और ज्यादा अच्छा रहेगा इस सारे का सेंटर यहां हो गया उस तरह का एकोडिंग हमें सेट कर लेने हैं एक थोड़ी थोड़ी दूरी पर इस तरह से इसे जाना चाहते हैं तो और यहां भी दे सकते लेकिन यह थोड़ा सा दूरी रहेगा तो जादा ही सुन्दर लेगा अब इससे स्टीज करने हैं इससे स्टीज करने के लिए हमने कुछ परल भी लिये हैं जो हमें फ्रावर के सेंटर पर देना है इस तरह से अब इस तरह से अंदर से भी आप डाल सकते हैं याखी लिए इस तरह से इसमें परल लगा लेंगे और इससे स्टीज करेंगे इस तरह इस सेंटर पर लाएंगे और इसी से फिर अंदर की ओर से इससे स्टीज कर लेंगे कि मैं सारे को सठीफ कर लितीए फिर दीखाती हूं यहां कुझ तरह से इसे हम कॉंप्लिट कर लेंगे अब इसम भी तोरंका फ्लावर लगाने हैं आप चाहे तो इसी फ्लावर को भी 123 इस तरह करते हुए सजाते हुए आप इसे सजा सकते है यदि वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे लाइक करें, सेर करें, कमेंट करें और सबस्ट्राइब करना ना भूला, थैंक यू